कपर गोलियर से है जहा नगर निगम की विशेश 16 मुद्धे पर बैठक बुलाई गए जिसमें जबरजस थंगामा देखने को मिला बता दे कि इस बैठक में P.I.U. के द्वारा नगर निगम में कराय जा रहे कामों को लेकर सभापती ने एक घंजे का समय सत्ता पक्ष और विपक्ष को दिया था जिसमें विपक्ष की ओर से सभी B.J.P के पाशदों ने अपनी बात रखी लेकिन बाद में नेता प्रतिपक्ष खड़े हो गए तो वहीं निगम सगापती ने आपत्ती दर्च कराते हुए समय सीमा में नेता प्रतिपक्ष से अपनी बात रखने को कही जिस पर नेता प्रतिपक्ष हरिपाल ने सभापती को साफ शब्दों में कहा सदन पाश्यदों की आवास को रोका जा रहा है गौलियर से योगेश मिसार्या की रिपोर्ट बिसेश सम्मेलन में जो चार सेश बिंदू बचे थे उन चार बिदों पर बारी बारी से सदन में चर्चा कराई गई चर्चा उपरांत उन चारों बिंदूओं पर नेड़ने किये गए सदन में सभी सदस्ट हमारे परवारिक सदस्ट है अब यह अपना अपना लेज़ा आ बात रख सकता है, लेकिन मैंने जो सदन में चर्चा कराई, वो सारे बिंदुओं पे समय फिक्स किया था, और चुकि निगम विधान में प्रावधान है, एक बिंदु पे लगभग पक्ष और बिपक्ष दोनों जने सदन में सारी सदस चर्चा कर लें, तो एक घंटा उपरा प्रावधान है, इसलिए मैंने सदन में सभी सदस्टों से आग्रे किया, कि एक घंटे में एक बिंदु पे आप लोग चर्चा करने, जिससे ये सारे बिंदुओं पे आज निर्ने हो सके, और ऐसा आज हुआ.